Good morning all of you my dear friends, dear students. आज मैं आपको पेडेस्टल bearing के असेंबल बताने जा रहा हूँ। कृपया ध्यान से देखेंगे। और मैं असेंबल बताने के पहले एक चीज़ आप लोग को ज़रूर कहना चाहूँगा कि जिसका भी असेंबल बना रहे हैं उसका फ़ोटो स्टेट, फ़ोटो स्टेट ज़रूर अपने पास रखेंगे, जिससे कि आपको वीडियो में फ़ायदा होगा। अगर आपके पास सिर्फ वीडियो देखते तो आपको कोई फ़ायदा नहीं है। इस जिस, जिस भी असेंबली का बना रहे हैं, जिस भी असेंबल कर रहे हैं, जिसे भी असेंबल कर रहे हैं, आपको उसका फ़ोटो स्टेट आपके पास होना चाहिए, तब वीडियो देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा और फटाफट बनेगा। इसलिए एक बार मैं कहना चाहूँगा कि जिस असेंबली, जिस पार्ट्स का असेंबल कर रहे हैं, चाहे फुट स्टेप bearing हो, किसी का हो, आप उसका फोटो स्टेट अपने पास रखेंगे, जिससे कि आपको समझने में दिक्कत नहीं होगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक बार फिर कहता हूं कि नंबरिंग जरूर याद रखेंगे। छोटा-छोटा असेंबल हमेशा मेन बॉडी में हम उसको फिट करते हैं और जब फिट हो जाता है तो उसी को असेंबल बोलते हैं। तो असेंबल करने के पहले मेन बॉडी देखना है और कितने पार्ट्स उसमें असेंबल होंगे उसको देखना है। तो देखिए मेन बॉडी हमारा ये है, आप देख रहे हैं मेन बॉडी हमारा ये है। उसके बाद ये आपका पार्ट्स है, ये पार्ट्स है, ये पार्ट्स है, यानी वन टू थ्री फोर। ये आपका top view, top view, top view दिया हुआ है। टॉप व्यू हमको ड्रा नहीं करना है, सिर्फ हम असेंबल बता रहे हैं। तो असेंबल में देखना सबसे मेन बॉडी ये है, इसमें हमको इसको फिट करना है, इसको फिट करना है, इसको फिट करना है। ये नट और बोल्ट है, आप देख रहे हैं। तो पेडेस्टल bearing बताने के पहले आपको ऑक्टागोनल बनाने के लिए बता रहा हूं, जो देख लें। ये जो पार्ट है एक दो तीन चार पाँच छः सात, छः सात आठ, ये दोनों मिलके ये ऑक्टागोनल बनाएगा। तो ऑक्टागोनल बनता कैसे है, तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले जितना एमएम का दिया हुआ रहेगा सर्किल, उसको सर्किल खींच लेंगे। सर्किल खींचने के बाद सबसे पहले क्या है, जितना रेडियस का आपका सर्किल खींचना खींच लीजिए अकॉर्डिंग टू डायमेंशन। अभी तो मैं बता रहा हूं, उसमें बताऊंगा।
और इसको आठ इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे। इस सर्किल को आठ इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे। डिवाइड करने के बाद हर डिवीजन पर देखिएगा, यहाँ से इसके टेंजेंट यानी इसके परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे, फिर यहाँ से इसके इस लाइन पर परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे, इस लाइन पर परपेंडिकुलर टच करते हुए, टच करते हुए सब पर क्या करेंगे, परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे। इस लाइन पे परपेंडिकुलर करके, इस लाइन पे परपेंडिकुलर करके खींच लेते, टच करते हुए आपको ये हेक्सागोनल ऑक्टागोनल बन जाएगा। इसको ध्यान रखना कैसे बनता है, ये चीज ध्यान रखना है। अब यहाँ देखिए, आपका सबसे पहले क्या फर्स्ट ड्रा करना है, यहाँ देख लेना है 310 और 40 प्लस 40 यानी 390 का एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा कर लीजिएगा। 390 का यानी यहाँ से लेके यहाँ तलक, यहाँ से लेके यहाँ तलक कितना है 390। 390 का लाइन ड्रा करने के बाद, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा करने के बाद अब सेंटर लाइन ड्रा कर लेंगे। क्या करेंगे, सेंटर लाइन ड्रा कर लेंगे। तो सेंटर लाइन ड्रा कैसे करेंगे वो तो जानते हैं कि हाफ होता है। अब यहाँ से देखिए, इधर से 40 छोड़ा है, इधर से 40 छोड़ा, कितना बचा है 310, यानी 310 के आधा पर से एक वर्टिकल लाइन खींच लेना है। क्या खींच लेना है, वर्टिकल लाइन, यानी ये हमारा 310 के आधा पर से है, 310 के आधा पर से वर्टिकल लाइन खींच लिए। खींचने के बाद अब देखिए ये हमारा अब निकालना क्या है, यहाँ से इसको निकालना है, यहाँ से इसको निकालना है। तो सबसे पहले बेस से चलेंगे, बेस से चलेंगे तो यहाँ देखिए 25 M M plus six M M कितना हो गया, यानी पच्चीस छो इकतीस एम एम ऊपर चलना है। क्या चलना है, इकतीस एम एम ऊपर चलना है। इकतीस एम एम ऊपर चल के छः एम एम इधर चलना है। कितना चलना है, छः एम एम इधर चलना है। छः एम एम चल के अब कहता है कि जहां पे 25 है, पहले 25 पर पॉइंट मार देंगे, 31 पे पॉइंट मार देंगे। 31 पॉइंट से 6 एम एम इधर चलना है, राइट चलना है। राइट चल के 25 एम एम पर से इसको फिलेट कर देना है। कितना कर देना है, 25 एम एम से फिलेट। यानी देखिए यहां से, यहां से 25 चले और 25 से 6 ऊपर चले और 6 से राइट चले। जहां पर हमारा 25 है वहां से और 31 के पॉइंट के इसको क्या करते हैं, फिलेट, हाथ से इसको कर्व करके बना देते हैं। दोनों तरफ बनाएंगे, इधर भी बनाएंगे, दोनों तरफ बनेगा। अब देखिए अब हमको देखना है इस सेंटर लाइन बोल्ट है, यहाँ पर बोल्ट जो लगता है इसका, तो यहाँ पर देखिए 40 एम एम पर सेंटर है। कितना एम एम पर है, 40 एम एम पर। तो यहाँ से 40 एम एम पर हम सेंटर लाइन खींच लेते हैं। क्या करते हैं, सेंटर लाइन खींच लेते हैं।
इधर भी उसी प्रकार खींच लेंगे, इधर भी 40 एम एम पर सेंटर लाइन खींचेंगे, इधर भी 40 एम एम पर सेंटर लाइन खींचेंगे। 40 एम एम पर सेंटर लाइन खींचने के बाद अब ये डिस्टेंस हमको देखना, ये डिस्टेंस कहाँ से पता लगेगा, तो ये डिस्टेंस आपको यहाँ से पता लगेगा। देखिए ये यहाँ से इसका डायमीटर यहाँ से तो कितना दिया हुआ, फाइव पैंतालीस, यानी 45 के आधा इधर, 45 के आधा इधर, यानी यहाँ से सेंटर लाइन से 45 के आधा इधर है, 45 के आधा, तो ये पार्ट आपका बन गया, दोनों तरफ बन गया, यानी 45 के आधार इधर और 45 यानी साढ़े बाईस इधर और साढ़े बाईस इधर हो गया, 45 हो गया। अब क्या करना है, अब ऊपर चल के हमको देखना है। अब यहाँ से ऊपर चले, अब हाइट हमको देखना है कि हाइट हमारा कितना है, ये हाइट हमारा कितना है। तो इधर देखिए ये हमारा 95 है, 95 पर चल जाएंगे, 95 पर चल जाएंगे, यहाँ से सेंटर से 95। अब देखिए यहाँ एक चीज़ और देखिएगा, यह थ्री एम एम का दिया हुआ है, ये, ये थ्री एम एम का, ये है थ्री एम एम का, तो कितना है, तो बारह एम एम इधर से, बारह एम एम इधर से छोड़कर थ्री एम एम ऊपर जाकर इधर डॉटेड होगा, इधर बोल्ट हो जाएगा, यानी ये हमारा डॉटेड पार्ट है, ये हमारा बोल्ट। यानी आप कहिए कि बीच वाला कितना है, तो 24 है। देखिए टॉप व्यू से देखेंगे, ये हमारा यहाँ से ये पार्ट यहाँ से कितना है, ये हमारा 24 है, तो 24 यानी 12 इधर और 12 इधर, यानी ये हमारा यहाँ से 12 इधर है, 12 इधर है, 12 से इधर जाके थ्री एम एम हाइट चलेंगे और उसको हाथ से फिलेट कर देंगे। चल के बारह एम एम लेफ्ट से इधर से लेफ्ट से राइट चलेंगे और इधर राइट से लेफ्ट बारह एम एम चल के और थ्री एम एम ऊपर जाकर इसको इस तरह से बना देंगे। ये आपका बन गया। अब देखिए ये पार्ट को बनाना है, ये पार्ट को इसके अंदर ये पार्ट बनाना है। तो देखिए इसका हाइट दिया हुआ कितना दिया हुआ है, 18 दिया हुआ, फाइव कितना दिया हुआ 44, यानी ये यहाँ, यहाँ से सेंटर लाइन से देखिए, अब सेंटर लाइन ये निकलेगा कैसे, तो सेंटर लाइन निकालना है यहाँ से। देखिए ये हमारा 155 है, कितना है 155, तो 155 का आधा इधर लेंगे, 155 का आधा इधर लेंगे, तो आपका 155 का आधा यहाँ से इस सेंटर लाइन का 155 है, तो 155 के आधा इधर, 155 के आधा इधर लेंगे, एक वर्टिकल लाइन खींच लेंगे, थिन लाइन, वो आपका सेंटर लाइन निकल जाएगा। अब निकल गया सेंटर लाइन, तो वहां से इसका हाइट देखिए 18 क्यू हाइट है, कितना है 18 क्यू हाइट, हाइट हमारा 18, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है 18 है, और इसका डिस्टेंस कितना, डायमीटर कितना है, तो 44 है, एस क्यू 44, यानी 22 यहाँ से इधर, अब 22 इधर आपका ये बन गया, आपका ये पार्ट दोनों तरफ बनेगा। अब देखिए ये हमारा अब जब निकल गया तो ये बोल्ट इसका अंदर, ये हमारा देखना इसका कितना है, ये हमारा डायमेंशन ये कितना होगा, तो ये डायमेंशन यहाँ से देखिए, ये हमारा कितना है, यहाँ पर देखिए ये बत्तीस है, ये तो आगे वाला बत्तीस है, इस होल का, इस होल का देख लेना है आर सिक्सटीन. ये हमारा यहाँ से सीधे ये आपका रॉड का यहाँ चलेंगे बत्तीस, ये बत्तीस है आपका, ये देखिए यहाँ पर देखिए ये आपका अट्ठाईस दिया हुआ, कितना दिया हुआ है, अट्ठाईस दिया हुआ है, यानी यहाँ से चौदह इधर, यहाँ से चौदह इधर, यानी चौदनी अट्ठाईस हो गया। यहाँ से चौदह इधर चलेंगे, इस सेंटर से चौदह इधर चलेंगे, आपका ये पार्ट निकल गया। हाइट अब कितना जाना है वो अभी आपको कंसीडर नहीं करना है। अब हमको ये पार्ट आपको निकालना है, इधर वाला पार्ट कितना होगा, यहाँ से, यहाँ से सेंटर लाइन से ये पार्ट कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर आर बत्तीस दिया हुआ है, यानी यहाँ से इस सेंटर लाइन से इसका डिस्टेंस कितना है, बत्तीस है। अब ये पार्ट देखिए, ये पार्ट हमको कितना है यहाँ से यहाँ तक, तो देखिए यहाँ पर फाइव दिया हुआ है, डायमीटर दिया है सौ, यानी पचास पर ये है हमारा, क्या है पचास पे है, यहाँ से ये डिस्टेंस पचास पे है, यानी ये आपका पूरा पार्ट निकल गया। दोनों, दोनों साइड सेम है, याद है जिधर इतना सेम होगा इतना ही इधर सेम होगा, यानी आपका इधर वाला पार्ट और इधर पार्ट वाला पार्ट दोनों सेम टू सेम जाएगा। अब हमको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए ये हमारा दिया हुआ है, ये पचा पंचानवे हाइट पर, पंचानवे हाइट पर हम सेंटर मानते हैं यहाँ पे, यहाँ से पचास, यहाँ से पचास है, ऊपर हमारा कितना है पैंतीस है, तो पैंतीस को अभी हम भूल जाएंगे, इस पैंतीस को भूल जाएंगे। अब पचास हम यहाँ पर सेंटर पर लेके पचास रेडियस का लेके एक सर्किल बनाएंगे, जो अभी सर्किल बताए थे, यानी पचास एम एम रेडियस लेके हम सर्किल बना लेते हैं। सर्किल बना के आठ इक्वल पार्ट में इसको, यानी नीचे वाले हाफ सर्किल भी बना सकते हैं आप। इसके लिए आप, इसके लिए हाफ सर्किल बनाइएगा तो आपको निकल जाएगा। तो इसलिए क्या करते हैं कि फुल सर्किल बना लेते हैं, फुल सर्किल बना के आगे वाले पार्ट को मिटा देंगे और उसको यहाँ से पैंतीस ऊपर चलेंगे। तो देखिए मान लेते हैं कि यही हमारा सर्किल पचास एम एम का है, तो अब पचास एम एम का सर्किल यानी सर्किल बन गया, तो इसमें हम क्या करते हैं टेंजेंट मेथड से ऑक्टागोनल बना लेते हैं। अब यहाँ से क्या करते हैं, ऊपर वाला पार्ट को हम साफ कर देंगे। क्या करेंगे, ऊपर वाले पार्ट को साफ कर देंगे। अब यहाँ से पैंतीस एम एम ऊपर चलेंगे, यानी यहाँ से ये पैंतीस एम एम ऊपर जाएगा। ये क्या, यहाँ पर देखिए अब यहाँ से ये हमारा सेंटर है, यहाँ पर देखिए सेंटर है, सेंटर लेके इसको नहीं बोलना है अभी, इसको नहीं अभी दे-, देखना है। यहाँ पर हमारा 195 पर ये सेंटर लेके ये हमारा सर्किल बनता है जिसमें ये वाला पार्ट बनता है। यहाँ से आपका ये जो डिस्टेंस ऊपर जाते हैं कितना जाते हैं, 35 जाते हैं। 35 पे जाके अब देखिए 35 पे चल गए। अब 35 पर से इस सेंटर पर से फिर 50 एम एम का हम रेडियस लेते हैं। इस सेंटर पर से 35 एम एम यहाँ से ऊपर जाके फिर सेंटर मानते हैं इसको, और 50 एम एम रेडियस का हम सर्किल मानते हैं, बनाते हैं। सर्किल बनाने के बाद फिर यही मेथड, यही मेथड से ऊपर चार भाग में बांट देंगे और फिर इसको टेंजेंट मेथड से आपका ए पार्ट बन जाएगा। टेंजेंट मेथड से आपका ए पार्ट बन जाएगा। अब ये पार्ट को मिला दीजिए, 35 एम एम यहाँ से जो 35 है तो ये पार्ट मिलेगा, ऊपर बढ़ेगा और ये पार्ट आपका बन गया, यानी ऑक्टागोनल बन गया। 1 2 3 4 5 6 7 8 बन गया। अब देखिए ये हमारा टू एम एम छूटा हुआ कितना है, टू एम एम। देखिए यहाँ पे आपका टू एम एम का गैप है, टू एम एम का, यानी दोनों तरफ। फिर इस पे हम टू एम एम साइड लेके टू एम एम का गैप करके हम बना देते हैं, यानी दो एम एम का इधर लेके सेम टू सेम ऑक्टागोनल बना देते हैं। आपका यहां तक पार्ट क्लियर हो गया। ये आपका पार्ट यानी यहां से ये आपका कितना है, पंचानवे है, और ये हमारा कितना हो गया 35, यानी पंचानवे पैंतीस में जोड़ देंगे तो आपका ये हाइट निकल गया, यहां से आपका ये हाइट निकल गया। ये आप कर्व यहां पर देखिए, ये फिलेट करना है तो हाथ से फ्री हैंड ही कर देना है। क्या कर देना है, इसको फ्री हैंड कर देना है, फ्री हैंड कर देंगे। अब देखिए अब हमको पार्ट इसको ऐड करना है इसमें, तो यहाँ पर देखिए ये हमारा टेन है, तो यहाँ पर हमारा ये जो कॉर्नर है यहाँ पे इंड कर रहा है, इस ऑक्टागोनल का एक इंड यहाँ पर कर रहा है, यहाँ पे। अब यहाँ से टेन एम एम ऊपर जाना है, कितना जाना है, टेन एम एम। देखिए दिया हुआ टेन एम एम आपका ऊपर जाना है, टेन एम एम ऊपर जाके ये आपका पार्ट निकलेगा। अब कितना पार्ट निकलेगा ये अभी नहीं ध्यान देना है। अब देखिए हाइट हमारा इसी के बराबर जाएगा ना, इसी के साइज में जाएगा। तो यहां से अब देखिए यहां से आप 50 जहां पर आए हैं, अब ऊपर वाला पार्ट को बनाना है, ये वाला पार्ट को हमको बनाना है। तो वो वाला पार्ट कहाँ से, यहाँ पर आर एट्टी टू दिया हुआ है, यानी 50 जहां पे सेंटर है, इस सेंटर से आर एट्टी टू लेके एक कर्व बनाएंगे, आर एट्टी टू लेके कर्व बना दिए, कर्व बन गया आपका। कर्व बन के अब देखिए यहां से ये हमारा जो ये आपका पार्ट इसका देख लीजिए, यही पार्ट सेम टू सेम ऊपर जा रहा है, यही पार्ट, यानी यहां से हमारा ये 32 है, यहां से ये क्या है 32 है। आइए हमारा कितना का है, 28 का है। देखिए ये हमारा कितना है 28 फाइव, यानी 14 इधर और 14 इधर हो गया।
अभी हम यहाँ से दस चले, इधर आए, अब ये हम पच्चीस ऊपर चले, यानी पच्चीस जहाँ पर से ये आया आपका मिलेगा वहाँ पर आपको मिला देना है। इस कर्व को पच्चीस पर जहाँ से हॉरिजॉन्टल मिला देना है। अब यहाँ से देखिए ये हमारा ऊपर छत्तीस जा रहा है, यानी यहाँ से हम छत्तीस चले, ये कितना चले? छत्तीस, सेम टू सेम। यहाँ, यहाँ से आर बत्तीस, यहाँ से ये हमारा डिस्टेंस कितना हो गया? बत्तीस, यहाँ से देख रहे हैं ये हमारा बत्तीस है, देख लीजिए यहाँ पर दिया हुआ आर बत्तीस, यानी इस सेंटर लाइन से ये बत्तीस, और यहाँ से ऊपर हम छत्तीस चल रहे हैं, कितना चल रहे हैं? छत्तीस, यानी पच्चीस ये ऊपर इसमें से ऐड कर दिए, यानी ऐड करने के बाद ये हमारा टोटल कितना हो गया? छत्तीस हो गया। सेम टू सेम ये आ, आ जाएगा यहाँ पे, ये छत्तीस पर इसको हॉरिजॉन्टल मिलाना है, इस आर्क को ये छत्तीस पर मिलेगा। अब यहाँ से सोलह ऊपर जाना है, सोलह ऊपर जाके हमारा ए पार्ट बनेगा। ए पार्ट कितना का? अट्ठाईस फाई का, यानी ये हमारा डिस्टेंस यहाँ से सेंटर लाइन से ये चौ-, चौदह इधर चौदह इधर, हाइट कितना है? बाईस है, हाइट कितना है? बाईस, यानी यहाँ से ये सोलह पर से चलेंगे और यहाँ से नीचे कितना आवेंगे? बाईस आवेंगे। क्लियर। अब देखिए ये पार्ट का, अब ये पार्ट यहाँ पर, यानी यहाँ से ये हमारा पार्ट बन गया, ये हमारा यहाँ से छत्तीस है, छत्तीस पर जाके कर्व बना, और ये हमारा कितना है? पच्चीस है, पच्चीस पे जाके कर्व बना, और यहाँ से ये डिस्टेंस हमारा कितना है? बाईस है। अब ये इसको हम लेते चलेंगे, अब ये पार्ट यहाँ से नीचे आएगा। अब इसका देखिए दिया हुआ है आपका कितना, ये आपका होल दिया हुआ है सिक्स का, ये देखिए ये कितना का दिया हुआ? सिक्स का, सिक्स फाइव का ये दिया हुआ है, फाइव सिक्स है, यानी यहाँ से तीन इधर, यहाँ से तीन इधर और तीन इधर, ये टोटल आपका कितना है? देखिए अट्ठाईस है, यानी यहाँ से चौदह इधर और चौदह इधर, अब नीचे कितना आ रहे हैं? बाईस आ रहे हैं, बाईस, ये हाइट आपका कितना है? बाईस है, बाईस आके अब सेट कर देना है। अब ये हमारा पार्ट आपका ये सेट हो गया, ये पार्ट आ गया। अब इसको सेट करना है, क्या करना है? सेट करना। तो इस पार्ट को, इस पार्ट को सेट करना है। तो देखिए यहाँ पचास है और यहाँ पैंतीस है, ये दोनों के बीच में सेंटर मान लीजिए पच्चीस, पचास और पैंतीस के बीच में, पचास और पैंतीस के बीच में ये सेंटर होगा। यहाँ पचास था, पचास से बनाए थे तो ये रेडियस बना था, और पैंतीस से बनाए थे तो ऊपर वाला हमारा रेडियस ये, ये ऑक्टागोनल का पार्ट बना था।
तो 50 और 35 के बीच में सेंटर मान के और ये पार्ट बनाना है। ये पार्ट कितना का लेना है, आर फोर्टी फाइव का, यानी ए वाला पार्ट जो सर्किल है आर फोर्टी फाइव है। ये वाला पार्ट कितना है आपका, ये वाला बाहरी वाला पार्ट आपका आर फोर्टी फाइव। और कहिए कि अब ये पार्ट कितना का है, तो ये देखिए यहां से लेंगे फाइव पचहत्तर, पचहत्तर के आधा लेके, पचहत्तर के आधा लेके ये पार्ट, ये आपका सर्किल बनेगा। पचहत्तर का आधा, पचहत्तर का आधा लेके आप ये पार्ट बना देंगे, क्योंकि टोटल, ये टोटल चीज आपको यहां पर एक सौ पंद्रह, पचहत्तर, सौ, फाइव दिया हुआ है। अब देखिए ये वाला पार्ट बन गया। अब इस पार्ट को, इस पार्ट को इसको अंदर डालना है, तो यहां से देखिए ये अट्ठारह एक सौ नब्बे, यानी यहां से ये हमारा, यहां से ये अट्ठारह पार्ट है, ये हमारा यहां तक अट्ठारह और यहां से लेके यहां तक कितना है एक सौ नब्बे। इसका डाया देखिए चौबीस दिया हुआ है, यानी ये हमारा यहां से ये बारह हो गया, ये हमारा बारह बोल्ड वाला लाइन बारह हो गया, ये बन जाएगा। अब आगे बढ़िए, अब बासर जो है टू एम एम का बासर लेना है, कितना लेना है, टू एम एम का बासर लेना है और बीट्स ले लेना है। अब बीट्स लेने के बाद टू एम एम हाइट पर, अब इससे अब देखिए ये इसका हाइट कितना होगा और इसका हाइट कितना होगा, तो इसका जो हाइट होता है, ये हाइट जो होता है आपको आपका डी, डी, डी मतलब डायमीटर, डायमीटर, डायमीटर किसका, इसका डायमीटर, इसका, इसका ये कितना दिया हुआ देखिए यहां पर चौबीस दिया हुआ है, यानी यहां से ये चौबीस एम एम है, ये हमारा कितना है चौबीस एम एम है। अब चौबीस एम एम आ गया। अब कहता है कि ये जो आपका पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट कितना है, तो ये बीट्स इसका कितना है, तो इसका बीट्स का फार्मूला है one point five D plus three M M, यानी जितना ये डायमीटर है उसको वन पॉइंट फाइव से गुना कर दीजिए और थ्री एम एम जोड़ दीजिए, तो आपका यहाँ से यहाँ तक का बिट्स निकल गया। यानी पहले तो डायमीटर चौबीस के आधा बारह ही हो गया, बारह ही हो गया, और जो रेस्ट बचा हमारा यहाँ से उसमें इधर ऐड कर देंगे और इसमें इधर ऐड कर देंगे, और हाइट कितना चलेंगे डी। अब ये जो लॉक नट है उसका कितना हाइट होता है, तो उसका जो हाइट होता है, इसका लॉक नट का हाइट होता है जीरो पॉइंट सिक्स डी, यानी जीरो पॉइंट सिक्स से चौबीस को गुना कर देंगे तो आपका ये हाइट निकला। बाकी सेम टू सेम इसको कर्व कर देना है, दोनों तरफ आपको इसको फिलेट कर देना, फिल कर देना है। यही आपका टूल पोस्ट का, टूल पोस्ट नहीं, Pedestal bearing का असेंबल है। अब देखिए यहाँ से ये पार्ट देखिए, ये पार्ट आपका सिक्स है, सिक्स दिया हुआ है, यहाँ पर थ्री दिया हुआ है, यानी यहाँ से आपका जो ये पार्ट है ई, यहाँ से यहाँ थ्री एम एम, और इसको डॉटेड कर दीजिएगा। इसको क्या कर देना है, डॉटेड कर देना है। आपका यही Pedestal bearing का असेंबली है। डायमेंशन, सबका डायमेंशन एकदम जहां है डायमेंशन लिखना है। मटेरियल क्या है, मटेरियल लिख देना है एक चार्ट बना के, और अपना आपका ब्लॉक जो बनाते हैं जिसमें आप नेम वगैरह लिखते हैं उसको भी लिख देना है। यही आपका Pedestal bearing का असेंबली है। कहीं दिक्कत हो तो एक बार फिर कमेंट करेंगे, आप वीडियो देख के कमेंट करेंगे, जहां आपको नहीं समझ में आएगा फिर मैं उसको आपका रिप्लाई करूंगा। एक बार मैं फिर कहना चाह रहा हूं, जो स्टूडेंट्स मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लें और घंटी जरूर बजाएं, जिससे आपको नोटिफिकेशन जाते रहेगा। धन्यवाद, thank you.